Hello sun moon and rising Sagittarius, welcome to my channel Dream Tarot. ये आपके पार्टनर की current feelings के हवाले से timeless कलेक्टिव मैसेज है और ये एक जनरल रीडिंग होगी जो कि आपसे रेजोनेट कर भी सकती है, नहीं भी कर सकती। आप सिर्फ उन मैसेजेस को कंसिडर करें जो आपसे रेजोनेट करते हैं। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हुए तो उसको सब्सक्राइब करें, मेरे दूसरे चैनल्स को भी सब्सक्राइब करें, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर आपको मुझसे पर्सनल रीडिंग चाहिए तो भी आप मुझसे मेरे इंस्टाग्राम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरे हैविस Dream Tarot चैनल को फॉलो करें फॉर लाइव सेशंस। आप मेरे फेसबुक पेज को भी लाइव सेशन के लिए फॉलो कर सकते हैं, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है। और आप मेरी जनरल रीडिंग के लिए डोनेट कर सकते हैं to PayPal to support the channel. Okay, so let's see कि SAGITTARIUS के पार्टनर की current feelings क्या हैं for Sagittarius. Please universe guide me, Sagittarius person's current feelings क्या हैं फॉर SAGITTARIUS. ओके, अंडरनीथ आपके पास है लवर कार्ड। वो अब इस एंडिंग को बहुत ज़्यादा रिग्रेट करें। अगर आप दोनों के दरमियान नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चल रहा है तो वो बहुत ज़्यादा रिग्रेट कर रहे हैं और वो अब आपके साथ एक सोल कनेक्शन फील करते हैं। उनको वो चाहते हैं कि दोबारा से जो आप दोनों का सोल कनेक्शन था, लव बॉन्ड था, वो दोबारा से बने। यस, वो आपसे बात करना चाहते हैं, चीज़ों को आगे लेके जाना चाहते हैं इस रिलेशनशिप में, बट उनके लिए चैलेंज है कि हो सकता है यहाँ पे थर्ड पार्टी सिचुएशन है, वो किसी कार्मिक सिचुएशन में फंसे हुए हैं, किसी कार्मिक रिलेशनशिप में फंसे हुए हैं, या उनको लगता है कि कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं जो उनके लिए बहुत ज़्यादा चैलेंज बनी हुई हैं। यस, वो आपके साथ एक न्यू स्टार्ट तो करना चाहते हैं, बट वो हो सकता है इनिशियली कुछ थोड़ा बहुत आपको ऑफ़र कर सकते हैं, like just a friendship offer कर सकते हैं, बट वो इसको एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि लव बॉन्ड आप दोनों का जो था वो दोबारा बने। और यस, और इस वक्त वो बहुत ज़्यादा पैशनेट हैं आपके लिए, फिज़िकली भी अट्रैक्ट हो रहे हैं और वो आपके लिए एक्शन भी लेना चाहते हैं। बट यहाँ पे हो सकता है कि वो अपनी फ़िज़िकल अपीयरेंस पर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं इस वक्त में, अपने आप को अट्रैक्टिव बनाने की कोशिश करें ताकि वो आपको अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर सकें। आ, उनको लाइक यहाँ पे ब्लॉक सिचुएशन हो सकता है, आपकी तरफ से ब्लॉक सिचुएशन है, तो इसलिए वो आपसे कांटेक्ट नहीं कर पा रहे। इसके अलावा हो सकता है वो जस्ट फ्रेंडशिप ऑफ़र करना चाह रहे हैं और कुछ लिमिट्स के साथ वो वापस आपकी लाइफ में आ सकते हैं ताकि वो आपके साथ एक सेकंड चांस ले सकें इस रिलेशनशिप में SAGITTARIUS। यस, हो सकता है ये रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा टॉक्सिक हो गया था, जो कि हो सकता है कोई मैजिक इन्वॉल्व हो सकता है, ईवल आई हो सकती है जो कि इस रिलेशनशिप को अफेक्ट कर रही है, लेकिन वो आपसे बात करना चाहते हैं। वो किसी ना किसी मिरेकल का वेट करें कि अगर आप दोनों में नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन हो गया है, वो खुद से इनिशिएट स्टेप लेना नहीं चाह रहे, वो चाहते हैं कि आप खुद से वापस आएँ या फिर कोई ऐसा कुछ हो जाए कि ये नेगेटिविटी, ये टॉक्सिसिटी इस रिलेशनशिप से ख़त्म हो जाए और आप दोनों दोबारा से एक हो जाएं। यस, वो इस रिलेशनशिप को रिकवर करना चाहते हैं अपनी लाइफ में अगेन और बैलेंस लाना चाहते हैं इसमें। और हो सकता है वो इसके लिए अपने आप को भी परफेक्ट बना रहे हैं। हो सकता है पास में कुछ उनकी उनका बिहेवियर कुछ बहुत ज़्यादा टॉक्सिक हुआ करता था आपके साथ, अब वो अपने आप को बेटर बनाने की कोशिश करें ताकि वो इस रिलेशनशिप में काम कर सकें। Sorry for this. Okay, so romance angel oracle messages क्या हैं for Sagittarius person? Let's see. Make an effort, great love is is worth taking the step you are guided to take. तो ये अगर उनको इस रिलेशनशिप वापस चाहिए तो यूनिवर्स उनको ये कह रही है कि उनको एफर्ट लेनी होगी। और let your friends help you, ask and accept support from others. So yes, अगर वो खुद से कांटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, आपने उन्हें ब्लॉक किया हुआ है, या तो वो अपने फ्रेंड्स से कोई हेल्प ले सकते हैं। अगर उन्हें डर है कि आप उनसे बात नहीं करेंगे तो वो फिर अपने फ्रेंड्स के थ्रू आपको कोई मैसेज या मैसेज पहुंचा पहुंचा सकते हैं। Let's see कि उनके हार्ट मैसेजेस क्या हैं। Please universe guide me. Sagittarius के पर्सन्स के हार्ट मैसेजेस क्या हैं for Sagittarius? Please universe guide me. Sagittarius persons heart messages for Sagittarius. I will wait for a sign from you. तो वो आपकी तरफ, आपके की तरफ से साइन का वेट करेंगे कि आप स्टिल चाहते हैं या नहीं ये relationship. And I look for you everywhere, तो वो हर तरफ आपको देखते हैं। I you speak to me through music. So वो म्यूज़िक जब भी सुनते हैं तो उनको आपका एहसास होता है, उनको ऐसा लगता है कि आप उनसे बात कर रहे हैं। I don't react when people mention you. तो जब लोग आपसे उनके बारे में पूछ लाइक उनके बारे उनसे आपके बारे में पूछते हैं तो कोई रिएक्ट नहीं करते, कोई रिएक्शन नहीं देते ताकि वो उस रिलेशनशिप को ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटेक्ट कर सकें। I feel you leaving me behind, तो उनको ऐसा लग रहा है कि आप उनको छोड़ रहे हैं। Yes, I am starting to understand our connection. तो अब वो इस कनेक्शन को अंडरस्टैंड कर रहे हैं। सो लाइक उन्होंने अंडरस्टैंड करना स्टार्ट किया है अब इस रिलेशनशिप को। Let's see कि उनका नेक्स्ट एक्शन टूवर्ड्स you क्या हो सकता है। Please universe guide me.
SAGITTARIUS के पर्सन्स का नेक्स्ट एक्शन टूवर्ड्स SAGITTARIUS क्या हो सकता है? यस, वो अभी भी कोई, um, यस, वो आपके साथ रिकन्सिलिएशन तो चाहते हैं, बट वो कोई इनिशियल स्टेप अभी फ़िलहाल नहीं लेंगे। अपने इमोशन को स्टिल सप्रेस कर रहे हैं। उनको लगता है कि शायद ये रिलेशनशिप एंड हो रहा है, बट वो आपको बहुत याद करते हैं। वो एक न्यू स्टार्ट इसमें चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आपके साथ अंडरस्टैंडिंग के साथ ये रिलेशनशिप एक स्टेबिलिटी के साथ बनाएं। वो आपको स्टॉक करते हैं, आपके ऊपर नज़र रखते हैं कि आपकी लाइफ में क्या हो रहा है, और फ्यूचर में भी कर सकते हैं। तो यस, वो आपके साथ न्यू स्टार्ट चाहते हैं विद अंडरस्टैंडिंग, एक दूसरे को समझ के चलने के, के मतलब के लिए कोशिश कर सकते हैं वो इस रिलेशनशिप में। So that was your reading. If it's resonates you, please let me confirm in a comment below. Like my video, subscribe my channel. Thanks for watching.